नमस्कार, आप सुन रहे हैं रेडियो central news. मैं हूं बबली भाटिया। अब खबरें विस्तार से। भारत में coronavirus का कहर निरंतर बढ़ता जा रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से गुरुवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक संक्रमितों की कुल संख्या तिरसठ लाख बारह हजार पाँच सौ पिचासी हो गई है। पिछले चौबीस घंटों में पिचासी हजार तीन सौ छिहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं, जिसके साथ ही अब तक कोरोना से मुक्त होने वालों की संख्या बावन लाख तिहत्तर हजार दो सौ दो हो गई है। संक्रमितों की तुलना में स्वस्थ होने वालों की संख्या घटने से सक्रिय मामलों की संख्या में दो सौ चौसठ बढ़कर नौ लाख चालीस हजार सात सौ पाँच हो गई है। वैश्विक महामारी coronavirus के प्रकोप से विश्व भर में अब तक दर्ज किए गए कुल मामलों में पचास प्रतिशत से अधिक मामले अमेरिका, भारत और ब्राजील से दर्ज किए गए हैं। इन तीन देशों में coronavirus से अब तक एक करोड़ पिचासी लाख इकहत्तर हजार एक सौ पैंतीस लोग संक्रमित हुए हैं, जबकि पूरे विश्व में अब तक तीन करोड़ इकतालीस लाख छप्पन हजार पाँच सौ सत्तासी मामले दर्ज किए गए हैं। अमेरिका की जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के विज्ञान एवं इंजीनियरिंग केंद्र सी एस एस ई की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना से विश्व भर में अब तक तीन करोड़ इकतालीस लाख छप्पन हजार पाँच सौ सत्तासी लोग प्रभावित हुए हैं, जबकि इस महामारी के प्रकोप से दस लाख अठारह हजार सात सौ नवासी लोगों की मौत हो चुकी है। उच्चतम न्यायालय ने सेवानिवृत्त नौकरशाहों की उस एक जनहित याचिका पर विचार करने से बृहस्पतिवार को इनकार कर दिया, जिसमें सरकार पर देश में कोविड उन्नीस महामारी के कुप्रबंधन का आरोप लगाया गया था। न्यायमूर्ति एल एन राव की अध्यक्षता वाली पीठ से अधिवक्ता प्रशांत भूषण ने कहा कि गृह मंत्रालय ने चार फरवरी को एक परामर्श जारी किया था, उसके बावजूद चार मार्च से पहले तक विदेशों से आने वाले यात्रियों की जांच शुरू नहीं की गई। भूषण ने कहा कि मंत्रालय के परामर्श में भीड़भाड़ से बचने को कहा गया था, फिर भी चौबीस फरवरी को नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम के आयोजन की इजाजत दे दी गई, जिसमें एक लाख लोग एक स्टेडियम में एकत्रित हुए। पूर्वी लद्दाख में चीन के साथ सैन्य गतिरोध के बीच केंद्रीय मंत्रिमंडल की सुरक्षा मामलों की समिति ने सेना की लंबे समय से चली आ रही मांग को पूरा करते हुए उसके संचार नेटवर्क को देश भर में मजबूत बनाने के लिए army static switched communication ASCON के चौथे चरण के नेटवर्क की स्थापना से संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। एस्कॉन के चौथे चरण के नेटवर्क के लिए सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम मैसर्स I T I के साथ करार किया गया है। इस पर सात हजार सात सौ छियानवे दशमलव उनतालीस करोड़ रुपए की लागत आएगी और इसे तीन वर्ष में पूरा करना होगा। कंपनी के साथ इस आशय के करार पर हस्ताक्षर किए गए हैं। यह नेटवर्क सेना द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे मौजूदा नेटवर्क का स्थान लेगा। इस नेटवर्क में संचार माध्यम के लिए optical fibre cable, microwave radio और उपग्रह का इस्तेमाल किया जाएगा।
चोटी के फुटबॉल क्लब मोहन बागान को विजेता घोषित किए जाने के सात महीने बाद सत्रह अक्टूबर को आई लीग ट्रॉफी सौंपी जाएगी। क्लब के बयान के अनुसार अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ए I F F के सचिव कुशल दास एक समारोह में यह ट्रॉफी सौंपेंगे। समारोह के दौरान कोविड उन्नीस से जुड़े सभी दिशा निर्देशों का पालन किया जाएगा। मोहन बागान ने दस मार्च को सेनेगल के स्ट्राइकर बाबा दियाबारा के गोल की मदद से पूर्व चैंपियन आइजोल एफ सी को एक शून्य से हराकर खिताब अपने नाम किया था। तब चार दौरे के मैच होने बाकी थे। कोविड उन्नीस महामारी के कारण टीम को यह ट्रॉफी सौंपने में देरी हुई।